Hello students, welcome back to my channel Simplified Chemistry. So my dear students, up to now we have completed the limitation of Lewis concept. हमने लास्ट लेक्चर में देखा था लुईस भाई साहब कहाँ कहाँ फेल हो गए। तो उसके बाद तो लुईस तो नहीं समझा पाए कि कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है। तो उसके बाद क्या हुआ, आइए देखते हैं। तो उसके बाद दोस्तों आफ्टर the Lewis concept एक मॉडर्न कंसेप्ट आया। कौन सा कंसेप्ट आया? Modern concept. And modern concept किसके बेस पे आया? मॉडर्न कंसेप्ट क्यों आया? तो ये मॉडर्न कंसेप्ट इसलिए आया, ये समझाने के लिए आया दोस्तों कि कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है। ओके, क्यों कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, कैसे बनता है, ठीक है। तो लुईस वो नहीं समझा पा रहे थे कि कैसे कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, ये लुईस नहीं समझा पा रहे थे, तो ये मॉडर्न कंसेप्ट आया। तो ये मॉडर्न कंसेप्ट के अंदर बेसिकली दो थियरीज थी, उन्होंने ट्राई किया एक्सप्लेन करने का कि भाई क्या कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है। उसमें से फर्स्ट थियरी थी वीबीटी एंड सेकेंड थियरी थी एमओटी। ये एक थियरी थी, ये एक अजम्पशंस है दोस्तों, कोई इसका प्रैक्टिकल डेटा नहीं है। उन्होंने ये बताया कि ऐसे बनता है, ठीक है। तो वीबीटी का फुल फॉर्म रहेगा दोस्तों Valence Bond Theory. ओके, इसे हम क्या कहेंगे? Valence Bond Theory. एंड इसे हम कहते हैं दोस्तों मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी। समझिएगा ध्यान से, इसे क्या कहते हैं हम? Molecular orbital theory. तो दोस्तों ये दो थियरीज हमें पढ़नी है, ये दोनों ने हमें एक्सप्लेन किया है कि कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है। दोनों का कंसेप्ट अलग-अलग है, हमें देखना है। तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, हम स्टार्ट करते हैं Valence Bond Theory दोस्तों, ठीक है। बहुत ध्यान से इसे समझिएगा, बहुत ही मजेदार सी थियरी है ये, ठीक है। एंड बहुत मजा आने वाला है आपको, सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। अभी खाली देखिए, तो वीबीटी जिसका फुल फॉर्म होता है Valence Bond Theory. तो ये Valence Bond Theory दिया किसने? तो पहले तो दो साइंटिस्ट थे, इसे हमेशा याद रखना, ओके, क्वेश्चन में कभी-कभी आ जाता है। हिटलर एंड लंदन नाम के दो साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये कंसेप्ट लाया कि भाई कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है। एंड ये कंसेप्ट को बाद में पाउलिंग, पाउलिंग एंड स्लेटर, हमेशा याद रखना, पाउलिंग एंड स्लेटर नाम के साइंटिस्ट ने ये थियरी को डेवलप किया। ये थियरी को उन्होंने क्या किया? डेवलप किया। क्लियर? ओके, ये बेसिस कौन है, बेसिक बेस कौन किसने रखा? तो आप कह सकते हो हिटलर एंड लंदन ने ये थियरी का बेस रखा एंड बाद में पाउलिंग एंड स्लेटर ने इसको डेवलप किया। तो पहले तो इसका मेन पॉइंट्स क्या होते हैं देख लेते हैं कि इसमें किसके बेस पे ये थियरी कहना क्या चाहती है। ओके, आप कहना क्या चाहते हो, तो भाई ये थियरी कहना क्या चाहती है, हमें उसके बारे में पढ़ना है।
ओके, तो ये थियरी ऐसा कहती है कि जो ऑर्बिटल्स होती है, समझना मेरे बात ध्यान से समझना, ऑर्बिटल्स जो होती है वो ओवरलैप होती है। वो क्या होती है? एक दूसरे के साथ ओवरलैप होती है to form, to form covalent bond. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली बात कर दी इन्होंने। इन्होंने कहा कि ये कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है, तो कि बच्चों ध्यान रखो कि जो ऑर्बिटल्स होती है, आपको पता है ऑर्बिटल्स होती है, ऑर्बिटल प्रोबेबिलिटी जहाँ पे इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम हो उसे ऑर्बिटल्स कहते हैं। उसके डिफरेंट डिफरेंट, अ, ऑर्बिटल्स देखी थी हमने, S, P, D and F orbital. तो ये लोग ये बता रहे हैं कि भाई कोवेलेंट बॉन्ड कैसे फॉर्म होता है कि जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स होती है वो ओवरलैप होती है एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ क्या होती है, ओवरलैप होती है। क्यों ओवरलैप होती है? तो कोवेलेंट बॉन्ड तभी फॉर्म होता है, वो ओवरलैप होंगे तभी कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म होता है, ये हमें याद रखना है। क्लियर? ओके, तो ओवरलैप होने के लिए करना क्या पड़ेगा कि भाई एटम्स को एक दूसरे के सबसे नजदीक आना पड़ेगा। एटम्स को एक दूसरे से क्या आना पड़ेगा, नजदीक आना पड़ेगा। तो पहले तो इन्होंने ये बताया कि भाई कोवेलेंट बॉन्ड तभी बनता है जब जो ओवरलैप होता है किसका, ऑर्बिटल्स का। तो मैं इधर लिख देता हूं, जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स होती है, समझना इसे, वो पार्शियली ओवरलैप होते हैं। कैसे ओवरलैप होते हैं? पार्शियली। ओवरलैप मीन्स आपको पता ही है एक के ऊपर एक, बट पार्शियली, कंप्लीटली ओवरलैप नहीं होता है, पार्शियली ओवरलैप होता है। ठीक है, ओके। एंड किसका पार्शियली ओवरलैप होता है? Of, uh, two half filled orbitals, two half filled orbitals. ये बात बहुत ही ध्यान से समझ लेना। In which, in which the spin of electron is different, spin of electron is different. समझाता हूं, टेंशन मत लीजिएगा, मैं समझाता हूं। In which the spin of electron is different, it means दोनों इलेक्ट्रॉन की स्पिन एक दूसरे से ऑपोजिट होनी चाहिए। तो उन्होंने ये बताया, पहली बात किसने, हीटलर एंड लंडन ने ये, अ, थियरी दी, उसके बाद पाउलिंग एंड स्लेटर ने इसको डेवलप किया। तो उनका मेन पॉइंट ये था दोस्तों कि कोवेलेंट बॉन्ड जो आप देख रहे हो, जो कोवेलेंट बॉन्ड इलेक्ट्रॉन शेयरिंग से बनता है, वो एक्चुअली कैसे बनता है। तो उन्होंने ये बताया कि जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स होती है वो एक दूसरे के साथ ओवरलैप होती है एंड तब जाके कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, तब जाके कोवेलेंट बॉन्ड बनता है। ऐसी बात उन्होंने बता डाली, ऐसी बात उन्होंने बता डाली। किसने? वीबीटी ने, Valence Bond Theory में। तो अभी मैं ये बता रहा हूं कि एटॉमिक ऑर्बिटल्स कैसे ओवरलैप करती है, पार्शियली ओवरलैप करती है, कंप्लीटली ओवरलैप नहीं करती। मान लो एक एस ऑर्बिटल ऐसे है तो दूसरी एस ऑर्बिटल इधर है, तो ये दो एस ऑर्बिटल पार्शियली ओवरलैप करते हैं, ऐसे पार्शियली ओवरलैप करते हैं। अभी कंप्लीट ओवरलैप, ऐसा कंप्लीट इसके ऊपर आ जाए ऐसा ओवरलैपिंग नहीं होता है, पार्शियली ओवरलैप होता है।
एंड कौन सी ऑर्बिटल्स ओवरलैप कर सकती है, समझिएगा, कौन सी ऑर्बिटल्स ओवरलैप करती है जो हाफ फील्ड होती है। हाफ फील्ड मीन्स जैसे एस ऑर्बिटल हो तो उसमें एक इलेक्ट्रॉन होगा, उसे हाफ फील्ड कहते हैं। पी ऑर्बिटल है तो पी तीन सब ऑर्बिटल में क्लासिफाइड है, तो अगर पी ऑर्बिटल में भी कोई भी सब ऑर्बिटल हाफ फील्ड है, आधा भरा हुआ कोई एक इलेक्ट्रॉन है, उसे हाफ फील्ड कहते हैं। तो हाफ फील्ड ऑर्बिटल ही ओवरलैप होती है एंड वो भी वो ही ऑर्बिटल ओवरलैप होगी जिसमें इलेक्ट्रॉन की स्पिन क्या होगी, डिफरेंट होगी, ऑपोजिट होगी। It means मान लो एक एस ऑर्बिटल ऐसा है उसमें इलेक्ट्रॉन की स्पिन ऐसी है, दूसरा एक एस ऑर्बिटल ऐसा है जिसमें इलेक्ट्रॉन की स्पिन ऑपोजिट है, तभी जाके ये दोनों ऑर्बिटल्स ओवरलैप हो सकती है। ऐसा ये थियरी ने हमें समझाया बच्चों। समझ में आ रहा है? फिर से बता रहा हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना, समझिएगा। ये, ये समझ लिया तो it mean समझ लो पूरा काम हो गया आपका। उन्होंने क्या बताया कि भाई एटॉमिक ऑर्बिटल्स ओवरलैप करती है, कौन सी, कि भाई half filled, half filled orbitals ही ओवरलैप करेगी, ठीक है। एंड वो भी कौन सी कि जिसमें इलेक्ट्रॉन की स्पिन क्या होनी चाहिए, ऑपोजिट होनी चाहिए, वो ही ओवरलैप करेगी। ये बात याद रखना, वो ही ओवरलैप करेगी। एंड वो भी कैसा ओवरलैपिंग होता है, पार्शियली ओवरलैपिंग होता है। समझ में आया बच्चों? अभी इसको और डिटेल में समझते हैं, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, इसको और डिटेल में समझते हैं, समझिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सारे डाउट क्लियर करूंगा आपके। ओके, ले लिया स्क्रीनशॉट। ओके, तो चलिए देखते हैं इसको डिटेल में, इसको डिटेल में समझते हैं। फिर से बता रहा हूं, Valence Bond Theory ने क्या बताया। Valence Bond Theory ने ये कहा कि कोवेलेंट बॉन्ड जो बनता है वो एटॉमिक ऑर्बिटल के ओवरलैप होने से बनता है। मैं लिख लेता हूं, चलो। एटॉमिक ऑर्बिटल्स जो होते हैं उसके ओवरलैप होने से बनता है, बट वो कैसे ओवरलैप हो करते हैं, पार्शियली ओवरलैप करते हैं, ठीक है, पार्शियली ओवरलैप। एंड वो भी कौन सी इलेक्ट्रॉन्स, हाफ फील्ड, सॉरी, कौन सी ऑर्बिटल्स, हाफ फील्ड ऑर्बिटल्स ही ओवरलैप करेगी। एंड उसमें भी इलेक्ट्रॉन की स्पिन क्या होनी चाहिए, ऑपोजिट होगी, वो ही ऑर्बिटल्स ओवरलैप करेगी। तो आप ये कह सकते हो, उन्होंने ये बताया कि जो हाफ फील्ड ऑर्बिटल है जिसमें इलेक्ट्रॉन की स्पिन ऑपोजिट है वो एक दूसरे के साथ पार्शियली ओवरलैप करती है एंड तभी जाके कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, ऐसा उन्होंने समझाया। अब इसकी कंडीशंस क्या है वो देखते हैं। कंडीशंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कंडीशंस क्या है, ओके क्लियर, कि कौन सी एटॉमिक ऑर्बिटल ओवरलैप करेगी। तो अभी मैंने दो कंडीशन तो इधर ही बता दी, कौन सी एटॉमिक ऑर्बिटल जो है वो ओवरलैप करेगी। ओके, तो उसमें तीन कंडीशन है, ठीक है। तो भाई पहले तो उनकी एनर्जी सेम होनी चाहिए, और कंपेरेबल एनर्जीज होनी चाहिए, कंपेरेबल एनर्जी होनी चाहिए। ओके, तो वो ही एटॉमिक ऑर्बिटल एक दूसरे के साथ ओवरलैप करेगी। ओके, या तो उनकी एनर्जीज क्या होनी चाहिए दोस्तों, सेम होनी चाहिए, या तो उनकी एनर्जी डिफरेंट होनी चाहिए, बट उसमें उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए। वो ही एटॉमिक ऑर्बिटल्स एक दूसरे के साथ ओवरलैप कर सकती है, अदरवाइज वो नहीं कर सकती। एंड <coughs> सॉरी, एटॉमिक ऑर्बिटल्स जो है वो प्रॉपर ओरिएंटेशन से ओवरलैप होता है, ये भी समझना कैसे होता है, प्रॉपर ओरिएंटेशन, प्रॉपर डायरेक्शन से ओवरलैपिंग होना चाहिए। अगर वो नहीं हुआ तो भी ये एटॉमिक ऑर्बिटल ओवरलैप नहीं करेगी। It means उनका ओरिएंटेशन, उनका डायरेक्शन, उनका पोजीशन वगैरह वो क्या होना चाहिए, प्रॉपर होना चाहिए, तभी जाके एटॉमिक ऑर्बिटल्स एक दूसरे के साथ ओवरलैप करेगी। Okay, and extent of overlapping, ये भी समझिएगा। एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग की बात करें, um, uh, should be sufficient, should be sufficient. It means सारे पॉइंट में समझाता हूं, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। ओके, तो इन्होंने ये बात बताई कि भाई कोई भी एटॉमिक ऑर्बिटल है जिसकी एनर्जी सेम होगी या तो कंपेरेबल एनर्जी होगी, तभी जाके, तभी जाके वो एटॉमिक ऑर्बिटल्स ओवरलैप करेगी, अदरवाइज ओवरलैप करने वाली नहीं है। प्लस उन्होंने क्या बताया कि उनका ओरिएंटेशन क्या होना चाहिए, प्रॉपर होगा, तभी जाके एटॉमिक ऑर्बिटल्स ओवरलैप होगी, अदरवाइज नहीं होगी। And extent of overlapping should be sufficient. Extent means क्या, मान लो ये एक ऑर्बिटल है, ये एक दूसरी ऑर्बिटल है, तो इतना ओवरलैपिंग नहीं, कुछ सफिशिएंट अमाउंट, सिग्निफिकेंट अमाउंट का ओवरलैपिंग होना चाहिए। एंड वो भी बहुत कुछ तो नहीं होगा, अभी समझिए, सारे पॉइंट मैं आपके क्लियर करता हूं, अभी थोड़ा समझिए। ओके, तो आपने देखा होगा कि जो एटॉमिक ऑर्बिटल होती है, एटॉमिक ऑर्बिटल है वो किसे कहते हैं। ओके, पहले तो ऑर्बिटल की डेफिनेशन क्या होती है, तो कि ऐसा एरिया जहां इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, ऐसा एरिया जहां पे इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है उसे हम एटॉमिक ऑर्बिटल कहते हैं। तो इलेक्ट्रॉन एक कैसे फॉर्म में होता है, वेव के फॉर्म में होता है, हमने देखा था। ओके, इलेक्ट्रॉन वेव के फॉर्म में होता है, तो मैं कह सकता हूँ ऑर्बिटल्स भी कैसे फॉर्म में होगी, वो भी वेव फॉर्म में होगी, क्योंकि वो क्या दिखा रहा है, इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी दिखा रहा है। ओके, तो मैं वेव के फॉर्म में है तो क्या मैं इसे ले सकता हूँ ऐसे, ओके, कि भाई ये आपने देखा था क्वांटम मैकेनिक्स मैंने समझाया था तब सेकंड चैप्टर के अंदर तब बताया था, ठीक है। तो ये जो पार्ट है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी ज़ीरो है, जिसे हम नोडल प्लेन कहते थे या तो नोड कहते थे। तो यहाँ पे हमने साइन कन्वेंशंस लगाए थे, प्लस माइनस प्लस माइनस लगाए थे। तब मैंने बताया था कि ये प्लस एंड माइनस जो है वो कोई चार्ज नहीं है दोस्तों, ये कोई चार्ज नहीं है, ये खाली साई की वैल्यू है, साई की वैल्यू है। साई क्या होता है? वेव फंक्शन। तो ये सारी वेव फंक्शन की वैल्यूज है, ये कोई चार्ज नहीं है। सेकेंड चैप्टर में समझाया था मैंने क्वांटम थियरी में, ठीक है, ओके। तो ये positive negative positive negative means जो ऑर्बिटल्स यहाँ पे लाई करती है, जनरली एस ऑर्बिटल की बात करें तो एस ऑर्बिटल का ये इंटरन्यूक्लियर एक्सिस कहा जाता है। तो इंटरन्यूक्लियर एक्सिस के ऊपर वाला जो पार्ट होता है उसे प्लस कहा जाता है, नीचे वाले को माइनस कहा जाता है। ओके, जैसे मान लो इधर इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है ऐसा। अभी पी ऑर्बिटल में क्या होता है, तो आपने देखा पी ऑर्बिटल डम्बेल शेप होता है, तो उसके इंटरन्यूक्लियर एक्सिस के अपर वाला पार्ट में प्लस साइन दिखाया जाता है, नीचे वाले में माइनस साइन दिखाया जाता है। ऐसा साइन कन्वेंशन है, क्वांटम मैकेनिक्स ने ऐसा हमें बोला है करने को। ये वेव फंक्शन है, ये कोई चार्ज नहीं है। इधर पॉजिटिव दिखाया मीन्स ये इसका पॉजिटिव चार्ज नहीं है, ये इसका नेगेटिव चार्ज नहीं है। फिर से समझा रहा हूँ कि भाई ऑर्बिटल एक वेव के फॉर्म में है, ठीक है, मैंने ये बताया। तो वेव में हमने देखा था वेव एक इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है, वेव को ऐसे दिखाते हैं, प्लस यहाँ पे जो ऑर्बिटल्स आएगी वो पॉजिटिव, ये नेगेटिव। तो पी ऑर्बिटल के अंदर हमने देखा कि जो अपर वाला लोब होगा उधर पॉजिटिव साइन से दिखाते हैं एंड जो लोअर लोब है उसे हम नेगेटिव साइन से दिखाते हैं, ठीक है। ये एक साइन कन्वेंशन है, ये ऐसे हम दिखाते हैं, ये कोई पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज नहीं है। तो ये प्रॉपर ओरिएंटेशन की बात कर रहा हूं मैं, तो ये, ये बता रहे हैं कि जिसका साइन कन्वेंशन सेम होगा दोस्तों, जिसका साइन कन्वेंशन सेम होगा वो ही ऑर्बिटल्स एक दूसरे के साथ ओवरलैप करेगी। It mean science क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली बात बता डाली कि भाई साइंस क्या होनी चाहिए, जिनकी सेम है वो ही एक दूसरे के साथ ओवरलैप करेगी, दूसरी ऑर्बिटल्स एक दूसरे के साथ ओवरलैप नहीं करेगी। It means मान लो मेरे पास एक पी ऑर्बिटल ऐसे है, दूसरा पी ऑर्बिटल ऐसे है, इधर प्लस साइन है, इधर माइनस साइन है, इधर प्लस साइन है, माइनस साइन है, तो ये ऑर्बिटल्स ओवरलैप कर सकती है। समझिएगा, ये ऑर्बिटल्स ओवरलैप कर सकती है क्योंकि उनकी साइंस क्या आ रही है, सेम आ रही है। ये पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज नहीं है, ओके, ये पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज नहीं है, ये वेव फंक्शंस की वैल्यूज है, वेव फंक्शंस की साइन है। आपको ये भी याद नहीं रखना है कि ये कैसे, हमें कैसे पता चलेगा इधर पॉजिटिव है नेगेटिव है, आपको याद रखना है, आपको दूसरा कुछ नहीं करना, आपको डिटेल में उतना नहीं जाना है, जितना है उतना करिए, ठीक है, ओके। डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है इधर, बहुत ही सिंपल है। It means जिसकी साइन सेम होगी वो ओवरलैप करेगा। अभी ये ओवरलैपिंग पॉसिबल नहीं होगी, अगर ये पी ऑर्बिटल बता इधर माइनस है इधर पॉजिटिव है, तो ये ओवरलैपिंग पॉसिबल नहीं होगी, ये ओवरलैपिंग कंसीडर नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि ये नेगेटिव ओवरलैपिंग हो जाएगा, ये प्रॉपर ओवरलैपिंग नहीं है।
ठीक है, समझ में आ गया। तो ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी। ओके, इतना समझ में आ गया। तो मैंने क्या समझाया, पहले तो एनर्जी तो आपको पता ही है, ओके, कि भाई सेम एनर्जी है तो कंपेरेबल एनर्जी हो तो वही एटॉमिक ऑर्बिटल ओवरलैप होगी। प्लस प्रॉपर ओरिएंटेशन है, तो मैंने बताया ना प्रॉपर, इधर भी प्लस है इधर भी प्लस है तो ओवरलैप होगी, पर इधर प्लस है और इधर माइनस है एस ऑर्बिटल के अंदर तो नहीं, तो इधर कोई ओवरलैपिंग होगा नहीं। समझ में आया, कोई ओवरलैपिंग होने वाला नहीं है। समझ में आ गया। ओके, जैसे ये प्लस है ये माइनस है तो ये ओवरलैपिंग नहीं होगा, बट ये प्लस प्लस है यस, तो ये overlapping, it means proper orientation होना चाहिए। तीसरा क्या बताया, extent of overlapping should be sufficient. Okay, तो ये, ये, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली बात बता डाली है उन्होंने। पहले इसका स्क्रीनशॉट लीजिए फिर मैं समझाता हूँ। It means जितना ओवरलैप होता है उसका जो एक्सटेंट है, जितना ओवरलैप होता है उसका जो एक्सटेंट है वो दोस्तों एक सफिशिएंट होना चाहिए। वो क्या होना चाहिए, सफिशिएंट होना चाहिए। खाली छू के निकल जाए ऐसा भी नहीं होना चाहिए, कुछ सिग्निफिकेंट अमाउंट का ओवरलैपिंग होना चाहिए। एंड ये जो ओवरलैपिंग है it should not be more than 50%। Hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। ठीक है, तो ये जो ओवरलैपिंग है it should not be more than 50%। तो ये जो ऑर्बिटल्स है, ये ऑर्बिटल के साथ जो है वो ओवरलैपिंग जो है वो not more than fifty, 50% नहीं होना चाहिए, 50% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपको पता है इधर भी न्यूक्लियस है, इधर भी न्यूक्लियस है, तो ये कुछ ही हद तक ओवरलैप कर पाएंगे, क्योंकि इधर पॉजिटिव चार्ज है, इधर भी पॉजिटिव चार्ज है, तो दोनों पॉजिटिव चार्ज के बीच में दोस्तों क्या होगा, रिपल्जन होगा। तो due to repulsion, due to repulsion एक एक्सटेंट तक ही वो एक दूसरे के नज़दीक जा पाएंगे, ओवरलैप कर पाएंगे। It means 50% तक ही जा सकते हैं, उससे ज़्यादा ओवरलैपिंग नहीं होता है, इससे ज़्यादा ओवरलैपिंग नहीं होता है। फिर से मैं बता रहा हूँ, मैं फिर से सारे पॉइंट्स लिख रहा हूँ दोस्तों, फिर से मैं सारे पॉइंट्स आपके लिए लिख रहा हूँ, कंडीशंस फिर से लिख रहा हूँ पूरा। क्यों बार बार लिख रहा हूँ? क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे समझना है हमें, इसलिए बार बार लिख रहा हूँ। ठीक है, तो पहला पॉइंट क्या कि भाई एटॉमिक ऑर्बिटल्स जो है वो ओवरलैप करती है कोवेलेंट बॉन्ड बनाने के लिए। कौन सी एटॉमिक ऑर्बिटल्स ओवरलैप करती है? कि भाई जिसकी एनर्जी, जिसकी एनर्जी सेम हो या तो कंपेरेबल हो, वो ऑर्बिटल्स ओवरलैप करेगी। दूसरा क्या होना चाहिए कि half filled orbitals, half filled orbitals ही ओवरलैप करेगी, जिसमें इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, आधे होंगे। प्लस हमने क्या देखा, उनका ओरिएंटेशन कैसा होना चाहिए, प्रॉपर ओरिएंटेशन में है, it means plus plus के साथ है तो ओवरलैप करेगा, नेगेटिव नेगेटिव के साथ है तो ओवरलैप करेगा, प्लस माइनस के साथ ओवरलैप नहीं करेगा। ये चार्जेस नहीं है, फिर से बता रहा हूँ, साइन कन्वेंशन है, साई की वैल्यू है, वेव फंक्शन की वैल्यूज है, वेव फंक्शन के साइंस है। ठीक है, तो ये प्रॉपर ओरिएंटेशन होना चाहिए, तभी जाके, तभी जाके ये ऑर्बिटल्स ओवरलैप होगी। प्लस इलेक्ट्रॉन की स्पिन क्या होनी चाहिए, अपोजिट होनी चाहिए, तभी जाके ओवरलैपिंग होगा। एंड दूसरी बात, दूसरी बात कि भाई एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग के भी डिपेंड करेगा। The extent of overlapping must be significant, should be significant, and आप कह सकते हो कि नॉट मोर देन 50% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तभी जाके ये एटॉमिक ऑर्बिटल्स एक दूसरे के साथ ओवरलैप करेगी। तो फिर से बता देता हूँ, अभी देखिए एस ऑर्बिटल जनरली क्या होती है, स्फेरिकल होती है, पी ऑर्बिटल्स कैसी होती है, डम्बेल शेप होती है, एंड डी ऑर्बिटल आपको पता है डबल डम्बेल शेप होती है। आपको तीनों ऑर्बिटल्स पता है। आपको मुझे बताना है कि कौन सा ओवरलैपिंग पॉसिबल है या प्रॉपर है या नहीं है, प्रॉपर ओवरलैपिंग है कि नहीं है, देखना। हाँ ओके, तो ये ओवरलैपिंग जो है वो प्रॉपर है कि नहीं है, फटाफट से बताइए। तो यस है, क्योंकि दोनों की साइन सेम है, तो ये ओवरलैपिंग पॉसिबल है। ओके, तो फिर ये ओवरलैपिंग क्या पॉसिबल है? यस, इधर भी दोनों की साइन सेम है, तो ये ओवरलैपिंग पॉसिबल है। ठीक है, तो डी ऑर्बिटल में भी बता देता हूँ, उधर भी ऐसे साइन लिखा जाता है, प्लस माइनस प्लस माइनस ऐसे लिखा है। ठीक है, इधर भी प्लस माइनस है, तो यस ये सेम साइन आ रहा है, it means ये ओवरलैपिंग पॉसिबल है। ठीक है, तो कौन सी कौन सी ओवरलैपिंग पॉसिबल नहीं है वो देख लेते हैं। ओके, तो ऐसा जो ऑर्बिटल्स का ओवरलैपिंग होगा कि इधर प्लस साइन इधर माइनस साइन है, तो ये ऑर्बिटल पॉसिबल नहीं है, इसे नेगेटिव ओवरलैपिंग कहते हैं। इसे क्या कहा जाता है, नेगेटिव ओवरलैपिंग। कि सर ऐसे ही होंगे क्या, ऐसे कभी ओवरलैपिंग नहीं होगा? यस होगा ना दोस्तों, ऐसे ओवरलैपिंग हो तो चलेगा, बट अगर दोनों जगह पे पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव आ रहे हैं तो ये प्रॉपर ओवरलैपिंग चलेगा, बट अगर यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव आ गया, नेगेटिव पॉजिटिव आ गया तो गलत, तो ये ओवरलैपिंग नहीं चलेगा। ठीक है, ओके, ओवरलैपिंग 50% ही होगा, उससे ज़्यादा पॉसिबल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो न्यूक्लियस के बीच में रिपल्जन होगा। ओके, तो ये जो है वो नेगेटिव ओवरलैपिंग, ये पॉजिटिव ओवरलैपिंग मैंने बताया, नेगेटिव ओवरलैपिंग। अभी जीरो ओवरलैपिंग किसे कहते हैं वो समझाता हूं, पहले इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। जीरो ओवरलैपिंग किसे कहते हैं वो भी पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो जीरो ओवरलैपिंग किसे कहते हैं वो भी समझा देता हूं, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, आइए दोस्तों अभी समझते हैं जीरो ओवरलैपिंग किसे कहते हैं। समझिए, ये सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं। ओके, तो जीरो ओवरलैपिंग में क्या है, मान लो एक एस ऑर्बिटल है एंड पी ऑर्बिटल के साथ ओवरलैपिंग ऐसे कभी नहीं होगा। आप देख सकते हो दोनों का भी न्यूक्लियस, आप देख सकते हो कि भाई आ, कोई भी एटम है उसका ऑर्बिटल, तो ये प्रॉपर ओरिएंटेशन ही नहीं है, इसे जीरो ओवरलैपिंग कहते हैं। देखिए क्यों, क्योंकि उनके बीच का डिस्टेंस देखिए, आप ये डिस्टेंस देखिए, ये x जो है, ये x क्या होता है? तो x generally inter nuclear distance होता है, इन दोनों के न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस है ये x। तो जितना x कम होगा उतना इन दोनों के बीच में रिपल्जन क्या होगा, ज़्यादा होगा। जितना रिपल्जन ज़्यादा होगा उतनी पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, ज़्यादा होगी, एंड उतनी उसकी स्टेबिलिटी कम होगी। मैंने पोटेंशियल एनर्जी वाला कंसेप्ट भी आपको समझाया हुआ, स्टेबिलिटी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो ये क्योंकि एक दूसरे के बहुत नज़दीक आ जाता है, x इसमें क्या हो जाता है, बहुत कम हो जाता है, इसलिए इन दोनों के बीच में रिपल्जन बढ़ जाता है and due to repulsion potential energy भी इंक्रीज हो जाती है एंड इसकी वजह से उनकी स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाती है। ठीक है, ओके। तो ये सारी जो ओवरलैपिंग है, भले इधर पॉजिटिव है इधर पॉजिटिव नेगेटिव लिखा है, बट ऐसे ओवरलैपिंग हो ही नहीं सकता ड्यू टू this reason. फिर दूसरा, ऐसा ओवरलैपिंग भी कभी नहीं हो सकता। ये ओवरलैपिंग क्यों, ये ओवरलैपिंग ये अलाउड ही नहीं है, because ये कोई भी एक्सिस की अलोंग भी नहीं है कि परपेंडिकुलर भी नहीं है। ये जो है वो पर्टिकुलर ओवरलैपिंग ये कंसीडर नहीं किया जाता। ऐसा किसने बताया? ये थियरी ने हमें बताया कि ये दोनों जीरो ओवरलैपिंग में कंसीडर करेंगे। ये नेगेटिव ओवरलैपिंग है, ये पॉजिटिव ओवरलैपिंग है। तो पॉजिटिव ओवरलैपिंग हो रहा हो तभी ओवरलैपिंग होगा, बाकी ये दोनों में ओवरलैपिंग नहीं होगा। ओके, या तो जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स होती है, it means जो sorry atomic orbitals, clear, okay, तो या तो दोनों सेम एक्सिस पे होने चाहिए या तो परपेंडिकुलर होने चाहिए, तभी जाके ओवरलैपिंग होते हैं। सेम एक्सिस पे एक्सियल या तो परपेंडिकुलर होने चाहिए तभी ओवरलैपिंग होता है। इसमें से दोनों में से कुछ नहीं है, इसलिए ये ओवरलैपिंग कंसीडर नहीं किया गया है, इसीलिए ये ओवरलैपिंग कंसीडर नहीं किया गया है। ठीक है, ओके, तो ये ओवरलैपिंग हमने देखा, एक ये, फिर ये ओवरलैपिंग भी पॉसिबल नहीं है। अब देखिए दोनों के इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस देखिए बहुत ही कम है, तो ये भी जीरो ओवरलैपिंग कंसीडर किया जाएगा। क्या आप मुझे बताइए, क्या ये जीरो ओवरलैपिंग कंसीडर किया जाएगा? नहीं, ये आप देखिए इन दोनों के बीच का डिस्टेंस देखिए ज़्यादा आ रहा है, एक्स ज़्यादा आ रहा है, ओके, तो ये जीरो ओवरलैपिंग नहीं है। ठीक है, इसमें जीरो ओवरलैपिंग होगा क्योंकि जिसका न्यूक्लियस बहुत ज़्यादा नज़दीक आ रहा है तो वो जीरो ओवरलैपिंग कर देगा। ठीक है, तो इसीलिए मैंने बताया 50% से ज़्यादा ओवरलैपिंग नहीं होना चाहिए, एंड ये दो ओवरलैपिंग पर्टिकुलरली नहीं होगा, जिसे जीरो ओवरलैपिंग कहा जाता है। ओवरलैपिंग उसी का होगा जिसकी साइन सेम है। ठीक है बच्चों, ओके, तो ये थियरी ने ये बताया, ये थियरी ने ये बताया हमें, क्या बताया कि भाई एटॉमिक ऑर्बिटल ओवरलैप होती है तो ये सारी चीज़ें होती हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर से इसको समराइज करा देता हूँ आपको, फिर से आपको रिवाइज करा देता हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट वाली बात है, इसे समझिएगा, इसके लिए मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ। ओके, बार बार रिपीट इसीलिए किए जा रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ही मज़ेदार बात है एंड बहुत ही ईजी बात है, आपको इधर ही याद रह जाए इसकी वजह से कहता हूँ। तो अभी देखते हैं, चलिए कोवेलेंट बॉन्ड जो है वो कैसे बनता है। तो कोवेलेंट बॉन्ड जो है वो कैसे बनता है, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ by the overlapping, अभी कंडीशन नहीं लिखूंगा, ठीक है, by the overlapping of half filled orbitals. Okay, by the overlapping of half filled orbitals होंगी तब जाके वो होगा, ठीक है। ओके, अभी समझिएगा। उसके बाद, उसके बाद जो है वो खास याद रखना, एक्सटेंट देखा जाएगा, एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग। अभी एक बात और बताना चाहता हूं मैं आपको, एक और बात मुझे आपको बतानी है कि मैं ऐसा कह सकता हूं जितना एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग ज़्यादा होगा उतनी स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं दोस्तों कि extent of overlapping, extent of overlapping is directly proportional to the strength of bond. Strength of bond, it means extent of overlapping जितना ज़्यादा होगा उतनी ही बॉन्ड की स्ट्रेंथ क्या होगी, ज़्यादा होगी। उतना ही बॉन्ड का स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा तो उतना ही बॉन्ड एनर्जी, उतना ही बॉन्ड एनर्जी। तो दोस्तों बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ेगी। ओके, तो बॉन्ड एनर्जी क्या होता है? बॉन्ड एनर्जी क्या होता है कि एक बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए उसे बॉन्ड एनर्जी कहते हैं, ठीक है। ओके, एंड वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या होगा, बॉन्ड लेंथ के होगा। वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके होगा, बॉन्ड लेंथ। तो ये तीनों चीज़ें इसको इस तरह के से प्रोपोर्शनलिटी साइन में है, तो इसे आपको समझना पड़ेगा। ओके, तो मैं क्या बोला कि भाई एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग समझाता हूँ। देखिए ये इधर है, ये एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग है। अभी हम वही कंडीशन देख रहे हैं जिसमें ओवरलैपिंग लेस देन 50% हो रहा है, ठीक है, एंड ये ओवरलैपिंग है। ओके, इसको मैं समझाने से बेटर है ये वाला आपको समझाऊं तो ज़्यादा आइडिया आप में आएगा। ओके, अभी आप देखिए तो ये ओवरलैपिंग ज़्यादा है कि ये ओवरलैपिंग ज़्यादा है। कुछ लोग ऐसे बोलेंगे सर इसमें तो दो साइड से ओवरलैपिंग हो रहा है ना, तो ये तो ज़्यादा होगा। तो नहीं होगा दोस्तों, इधर एक ही साइड से बहुत ज़्यादा एरिया कवर कर रहा है, इधर बहुत छोटा-छोटा एरिया, दो एरिया आप इसको उठा के इधर रखो तो कम ही, it means इधर ज़्यादा ओवरलैपिंग हो रहा है, आप ऐसा कह सकते हो, ठीक है। आप कह सकते हो कि इधर ओवरलैपिंग क्या हो रहा है दोस्तों, ज़्यादा हो रहा है। तो जितना ओवरलैपिंग ज़्यादा हो रहा है उतना वो लोग एक दूसरे के, उतने एटम्स एक दूसरे के क्या होंगे, नज़दीक होंगे। उतने एटम्स एक दूसरे के क्या होंगे दोस्तों, नज़दीक होंगे, पास में होंगे एक दूसरे के। एंड एक दूसरे के जितने पास में होंगे तो दोनों के न्यूक्लियस के बीच का distance, it means bond length जो है वो कम होगा। बॉन्ड लेंथ कम होगा तो आप कह सकते हो कि बॉन्ड कैसा होगा, स्ट्रॉन्ग होगा, एक दूसरे के नज़दीक होंगे। एंड इसको तोड़ने के लिए आपको क्या एनर्जी लगेगी, ज़्यादा एनर्जी लगेगी। समझ में आ रहा है? It means जितना एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग ज़्यादा है, जितना ओवरलैपिंग ज़्यादा है उतना बॉन्ड मजबूत होगा, स्ट्रॉन्गर होगा। एंड उसकी बॉन्ड एनर्जी, it means वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है अगर दोनों के बीच में स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है, उसे तोड़ना है तो हमें ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। हमें क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, तो बॉन्ड एनर्जी क्या लगेगी, ज़्यादा लगेगी। एंड आपको पता है कि जो जितना नज़दीक आएंगे तो बॉन्ड लेंथ क्या होगी, कम। इवन जितना एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग ज़्यादा होगा उतना उसका बॉन्ड लेंथ कम होगा। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई दोस्तों, ठीक है, ओके, समझ में आ गया, ओके। तो अभी इसके ऊपर से हम टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड निकाल सकते हैं। पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, ओके। अभी हम निकाल रहे हैं टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड, कि वो किसके ऊपर से डिपेंड किया, तो एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग के बाद आया टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड। तो वो कैसे टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड आया, क्योंकि दोस्तों दो तरीके से ओवरलैपिंग होता है, दो तरीके से ओवरलैपिंग होता है, ये बात मेरी समझिए मैं क्या बोल रहा हूं। दो तरीके से ओवरलैपिंग होता है, एक होता है हेड टू हेड, ये समझ लेना, ठीक है, जिसे हेड ऑन ओवरलैपिंग कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, हेड ऑन ओवरलैपिंग, इसे कहा जाता है अलोंग the axis, तो इसे एक्सियल, एक्सियल ओवरलैपिंग कहा जाता है, इसे कहा, क्या कहा जाता है, एक्सियल ओवरलैपिंग होता है। एंड दूसरा ओवरलैपिंग जो होता है उसे कहा जाता है पैरेलल ओवरलैपिंग और साइड वाइज ओवरलैपिंग, इसे कहा जाता है साइड वाइज ओवरलैपिंग और पैरेलल, पैरेलल ओवरलैपिंग कहा जाता है। इसे, इसे याद रखना, लेटरल ओवरलैपिंग भी कहा जाता है, ठीक है, इसे क्या कहा जाता है, लेटरल ओवरलैपिंग, ठीक है, इसे दोस्तों याद रखना, इसे लेटरल ओवरलैपिंग भी कहा जाता है, समझ लेना। तो ये, ये बता रहे हैं कि भाई आपने तो देख लिया कि कौन सी ऑर्बिटल ओवरलैप होगी, तो कि हाफ फील्ड होगी, इलेक्ट्रॉन की स्पिन ऑपोजिट होगी तो, एंड ऑर्बिटल भी कौन सी प्लस प्लस वाली ओवरलैप होगी, ये तो बात समझ में आ गया। बट अभी ऑर्बिटल दो तरीके से, दो तरीके से ओवरलैप होती है। एक एक्सियल, ये दोनों ऐसे ऐसे ओवरलैप होते हैं, इसे एक्सियल ओवरलैपिंग कहते हैं। जैसे मैं समझाऊं, ये जो पेन है वो दोनों सेम एक्सिस पे axial overlapping, axial overlapping, clear, axial head to head overlapping, head on overlapping कहते हैं इसे, एक्सियल ओवरलैपिंग ऐसे होता है। And side wise overlapping means क्या, पैरेलल ओवरलैपिंग, तो ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल है एंड उनके बीच में ओवरलैपिंग होती है, तो ये पैरेलल ओवरलैपिंग कहा जाता है, लेटरल ओवरलैपिंग कहा जाता है, साइड वाइज ओवरलैपिंग कहा जाता है। मैं समझाता हूँ। तो ये जो ओवरलैपिंग हुआ, ये मुझे बताइए ये कौन सा ओवरलैपिंग होगा, तो ये आप कह सकते हो हेड ऑन ओवरलैपिंग होगा कि साइड वाइज ओवरलैपिंग होगा, हेड ऑन, तो दोनों same head on, head on overlapping हुआ। बट अगर मैं ये कह रहा हूँ तो ये कौन सा ओवरलैपिंग होगा, तो ये आप देख सकते हो पैरेलल थे, साइड वाइज ओवरलैपिंग हुआ।
ये साइड वाइज ओवरलैपिंग हुआ। ये बताइए ये कौन सा ओवरलैपिंग हुआ, तो ये आप कह सकते हो एक्सियल ओवरलैपिंग हुआ। सिंपल बात है, समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ? तो ये एक्सियल ओवरलैपिंग है, ये साइड पैरेलल है, एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं तो क्या होगा, आप कह सकते हो आराम से। Is it clear? Okay, तो हमें ये सारी बातें पता चली कि भाई दो तरीके से ओवरलैपिंग होता है, उसके हिसाब से, उसके हिसाब से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं। ओके, तो हेड ऑन कोलिजन हो रहा है तो, तो वो सिग्मा बॉन्ड टाइप बनाएगा। कौन सा बॉन्ड फॉर्म करेगा? सिग्मा बॉन्ड। देखते हैं, ठीक है, वो कौन सा बॉन्ड फॉर्म करेगा? सिग्मा बॉन्ड, जिसे ऐसे सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है, sigma bond. And side wise overlapping से कौन सा बॉन्ड जनरेट होता है? पाई बॉन्ड जनरेट होता है, जिसे पाई के सिंबल से दिखाया जाता है एंड लिखा जाता है पाई बॉन्ड, जिसे पाई बॉन्ड लिखा जाता है एंड पाई के सिंबल से बताया जाता है। Is it clear? Okay, समझ में आ गया। इन शॉर्ट दो टाइप की ओवरलैपिंग होती है, head on overlapping, side wise overlapping. Head on overlapping हुआ तो सिग्मा बॉन्ड बनेगा एंड साइड वाइज ओवरलैपिंग हुआ तो पाई बॉन्ड बनेगा। ठीक है, तो क्या बनेगा? Pi bond. तो इसकी इंपॉर्टेंट बातें हमने क्या देखी कि कोवैलेंट बॉन्ड फॉर्म होगा। कैसे? कि हाफ फील्ड ऑर्बिटल ओवरलैप होंगे, जिसमें इलेक्ट्रॉन की स्पिन क्या होगी? ऑपोजिट होगी। एक्सटेंड भी क्या होगा ओवरलैपिंग का? फिक्स होगा, एक प्रॉपर होगा, तभी जाके ओवरलैपिंग होगी एंड तभी जाके कोवैलेंट बॉन्ड बनता है। अगर वो दोनों साइड वाइज ओवरलैपिंग करते हैं तो सिग्मा बॉन्ड बनाएंगे, एंड अगर पैरेलल, सॉरी मेरी गलती, head on overlapping, axial overlapping करेंगे तो सिग्मा बॉन्ड बनाएंगे एंड साइड वाइज ओवरलैपिंग करेंगे तो आप कह सकते हो पाई बॉन्ड बनाएंगे। सिंपल बात है, इतना समझ में आ गया। अभी हम स्टार्ट करेंगे types of covalent bond basis on orbital overlap theory. तो अभी हम सिग्मा बॉन्ड, पाई बॉन्ड कौन बनाता है, क्या है, डिटेल में देखेंगे। ठीक है, पहले यहां तक का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहां तक का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, बराबर है, फटाफट से ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एंड आपको कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो कमेंट करते रहिए। ठीक है, कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो ज़रूर से कमेंट करिए। ओके, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली बात है। ओके, तो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए एंड अभी आगे निकलते हैं।